नमस्कार मैं हूँ आपके साथ नाजमिन सिद्धिकी स्वागत करती हूँ आपका पॉजिटिव न्यूज में आज कल ओनलाइन ट्रांजेक्शन के लिए पेमेंट का इस्तिमाल करना काफी आम हो गया है लेकिन कई बार UPI यूजर्स को Slow Internet के कारण UPI पेमेंट करने में समस्या का सामना करना पड़ता है जिससे प्रोसेस में परेशानी आती है लेकिन अब आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है UPI payment करने के लिए आपको हमेशा internet connection की जरूरत होती है लेकिन अब UPI के जरीए payment करने के लिए offline mode का भी इस्तेमाल किया जा सकेगा UPI users star 99 hash ussd code का उप्योग करके अपने phone के माद्यम से offline mode में payment कर सकते है हाला कि एक बात का ध्यान जरूर रखे star 99 hash के माद्यम से mobile से UPI payment करने के लिए users का mobile number उनके bank account में register होना चाहिए offline तरीके से कैसे करे UPI payment अगर आप भी slow internet और internet ना होने की वज़े से UPI app को access नहीं कर पा रहे हैं और UPI की जरीए payment करना चाहते हैं तो हम आपको इसकी पूरी detail बता रहे हैं offline mode में UPI payment करने के लिए आप step by step guideline को follow करें अपने phone का dialer खोले और star 99 hash पर call करें फिर कई options के साथ एक मीनू दिखाई देगा चुकि हमें केवल पेसे भीजने की जरूरत है तो number 1 दबाए अब उस option को select करें जिसके जरीए आप receiver को UPI का उप्योग करके पेसे का payment करना चाहते हैं इसके बाद उस mobile number को enter करें जिसे receiver का bank account जुड़ा हुआ है और अब वे amount लिखें जिसे आप भेजना चाहते हैं और send पर click करें payment के बारे में एक comment भी लिखें आखरी step के लिए अपना UPI PIN number एंटर करें इसके बाद आपका registration पूरा हो जाएगा वे भी बिना internet connection के आप star 99 hash का उप्योग करके अपना UPI disable भी कर सकते हैं अगर आपको हमारी वीडियो पसंदाए तो इसको like करें, share करें और आपके कोई सवाल हो तो आप हमें comment section में पूछ सकते हैं फिलाल के लिए इस खबर में इतना ही आप बन रहें positive news के साथ